Hello everyone, my name is Ankit Verma और आप देख रहे हैं lecture series on 100 tricky questions for gate and isro इस lecture में हम mainly isro के questions करेंगे previous year में जो आये हैं और mainly मैंने इसमे strength of material के questions लिये हैं और theory of machine के एक-दो questions लिये हैं इसमें कोशिश करेंगे कि maximum questions इस lecture में cover करें और सभी के सभी जो questions है isro में previous year में आये हैं तो इस lecture no.3 है इस lecture series का ठीक है अब दक हमने 10 questions इसमें cover up कर लिये थे अब हम next करते हैं एक 11th question इस lecture series का जो कि isro 2018 में एक question आया यह figure ऐसे दी है एक aluminium है एक बीच में steel है दो मिटर की aluminium है तीन मिटर की है steel की और बीच में क्या किया कि इसको fix की है rigidly fixed दो support P और Q के पीच में तो इनों का area भी दिया है aluminium का भी दिया है और steel का भी दिया दोनों की length भी दी है अब इसने क्या कहा अगर temperature आपको कितना बढ़ा दिया जाए इसका इसी arrangement का 10 degree तो इसमें जो reaction force होगी कितनी लगेगी तो reaction कितनी लगेगी इन ends पे वो हमें सबसे पहले हम काम क्या करते हैं कि हम जो temperature rise के कारण जो elongation हुई है क्योंकि equilibrium में क्या condition आएगी कि जो temperature rise के कारण elongation हुई है उसे हम किस से compare कर लेंगे जो elongation होती है जो हमने stress और strain का जो डाइग्राम से पड़ी है equation या stress upon strain इस तो young modelers वहां से जो deformation थे उसको equate करेंगी तो इस type के हालात से हम यह question करेंगे तो मैं आपको इसमें बताता हूं कि सबसे पहले total elongation निकाल देते हैं जिसे delta से denote करते है total elongation delta इसके T जो कि temperature rise के कारण है तो aluminium और steel दोनों का होगा इसमें तो L of aluminium alpha of aluminium into delta T plus L of steel alpha of steel into delta T delta T दिया है 10 यह alpha की values भी दी है तोने कि इसकी 11 दी है तो length जो आपको meter में दिया उसे mm में convert को is aluminium की 2 meter दिया है तो इसको 2000 लिख लिजिए clear यहां से solve करके जो delta की बारती है 36 और बाइस अथावन 0.58 mm, 0.58 mm आ जाएगी total deformation clear अब यह deformation जो है अगर हम यह temperature rise के कारण हुई है अगर आपको इसमें जो दुनों तरफ से जो stress लग रही है किस reaction के कारण लग रही है वो reaction let हम reaction को माल लेते हैं पी ठीक है तो वो ही पी लग रहा होगा aluminium में वो ही पी लग रहा होगा steel में ठीक है क्योंकि एक rigidly fixed link है यह ऐसे clear तो हम P into Ls upon As into Es यह तो steel में elongation हुई है P into L of Aluminium upon As A Aluminium into E of Aluminium clear तो बाकी इसको दूसरे थरीके से भी कर सकते टेंशन लेने की जिद्ध रवन रटू मान के भी कर सकते हैं और जो net result निकाल के उससे भी हो सकता है बढ़ हमने क्या मान के चला दोनों दूसरों forces के हैं P लग ली तो यह यहां से भी जो डेल्टा solve करके आएगा मतलब इसके terms में आगे और डेल्टा कितना है हमारा 0.580 यहां यह ट्रिक थी वास इस question में इसरो 2018 में यह question है अच्छा MM में कर देते हैं यह जैसे Aluminium की बात करूं Area of Aluminium जैसे की 400 दिया है और Young Small Less भी दिया है MM में कर देंगे इसको इसी तरी कैसे Steel के बारे में भी लिख देते हैं Area of Steel 200 दिया है और यह कितना दिया है 200 दिया है यह सब values हमें दिया है clear तो यह जो value हमारी solve करके यह MM में आया था delta अब यह भी जो deformation आया हमारा MM में है क्योंकि यह इसी लिए मैंने 70,000 स्वार्ट से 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 कर दिया clear जिसे 210 GPA दिया है value मैं बता देता हूं into 10 की power क्या लिख सकते हो 9 लिख सकते हो इसमें किसमें निकालनी हो MM स्वार में निकालनी हो तो क्या value हो जाएगी इसको 10 की power 6 से आप क्या कर दोगे divide कर दोगे तो यहीं से यह value आई है कोई दिक्कत नहीं हो गया अच्छा यहां से यह value solve करके आई है अगर आप इसको ध्यान से देखें तीन जीरो कट गी है यह दो गया तो इसको multiply कर देंगे और यहां से जो पी की value आजएगी वह आजएगी 406 Newton क्लियर समझागी बात कैसे इन questions को deal करना आगे कोई भी ऐसा question है तो आप इसको बड़े अराम से कर सकते हैं ऐसा ही same question IES 2015 में है वहाँ पर जो 3 sections दिया है और अलग-अलग के areas दिये थे अलग-अलग material दिया था same concept से question होना था और यह भी मैं बता था P force जो reaction force है हमने इस तरह से यह मानना है अब मुझे लगता है आपको अच्छे समझागा concept की अच्छे से कोई दिखका तो comment में बताना कि यह कोई भी problem हो next question is larger than in tensile strength in tension हमें यह बात पता है पता हो रहती है याद रहती है यह सब चीज कि जो brittle material के लिए compression की tensile strength है ultimate strength अगर हम बात करें compression में वह ज्यादा होती है ultimate strength in tension और यह जो चीज़ है ultimate यह नहीं आएगा tensile का क्या मतलब बैट रहा है ultimate strength maximum strength tension में वह ज्यादा होती है ultimate strength in tension क्या reason है knacking होती है दूसरा option flows और macroscopic cracks होते हैं यह बिलकुल होते हैं brittle material में अगर हम ध्यान से देखे उसके अंदर flows और microscopy cracks या cavities होती है अगर हम बात करें stress और strain के डाइग्राम की for compression और tension के लिए तो tension में इस तरह से डाइग्राम बनता है stress और strain की बात करें अगर हम compression का ही material इसमें बनाए और stress strain डाइग्राम बनाए brittle material के लिए compression के लिए कुल और ишन के लिए ये किसके लिए compression के लिए और ये किसके लिए आएगा ये किसके लिए ब्रिटल मेट्रियल में होता है compression में जो strength है ultimate strength क्या थी या दाइग्राम इसमें आता है उसका reason क्या है जब भी आप compressive stress लगाते हैं तो इसके अंदर जो flows होते हैं, cracks होते हैं इस तरह से इसमें rapture होता है इसका जो तूटने का तरीका है वो इस तरह से होता है मेरे बाद समझ में आगी आपको कि इस बात को और अच्छे से मैं से यहां डिसक्स करने जा रहा है कि मेरा मकसद यही है कि question तो चलो इस बाहने से आगा लेकिन हमें इस चीज़ सीखने के लिए इंट्रव्यू के लिए बहुत important question है कि ब्रिटल मेट्रियल और compression में कैसे strong है कि हमने क्या strongest है हमने क्या assume किया है हाँ पर कि ब्रिटल मेट्रियल का जो failure है जो हमें पाता है वो by propagation of cracks होता है मैंने cracks start हो जाते हैं अब देखो इस चीज़ को कैसे जैसे हम अगर tension की बात करेंगे जो cracks होते हैं ठीक है वो अगर हम अगर ब्रिटल मेट्रियल और tension की बात करेंगे जो cracks होंगे वो कैसे तो कि अर्येट करते हैं cracks और येंटेड ऑर पर्पेंडिकुलर टुदा अपलाइड ँगे पर्पेंडिकुलर तुदा अपलाइड टेंशन की बात करते हां मैं पूलेड़ट में आब यह टॉपिक आपको बना रहा हूं टेंशन के दावां तो यह जो σीगणाटी होती है जो की stress होती है जैसी वो जैसी वो crack बनने लगते है टेंशन के दोगा compression में भी identical crack होते हैं लेकिन वो कैसे रहते है parallel to the applied compression direction मतलब यह जो cracks बनते हैं compression में वो कैसे बनते है parallel to the applied compression direction अगर हम इसको और mathematical देखें जो sigma c की value होती है कि sigma c की value क्या होगी the stress to move the crack कितनी stress चाहिए to move the cracks अब क्योंकि वो उसी की direction में आ रहे हैं तो problem create कर रहे हैं थोड़ा ज्यादा stress लगानी पड़ रही है तो इसमें जो sigma c की value होती है पूरा मैं वो को बता रहा हूं इसकी value होती है यह इस case में divide किससे होता है यह उसे होता है यह क्योंकि है poisons ratio है तो यानि कि brittle cracks compression के दवारान किस effect को लाता है poisons effect को सामने लाता है तो यहां से जो sigma c की value है इसी लिए जार होती है isotropic material है तो poisons ratio लगवा की लगवा हम उसका एक बटा तीन मान के चलते है तो यहां से sigma c की value कितनी आ जाएगी 3 times of sigma t यह मैंने ऐसे ही general case में आपको बताया तो अकर हम isotropic material की बात करें कि उसमें जब 3 times larger stress required होती है किस चीज़ को तोड़ने के लिए compression में तोड़ने के लिए as compared to tension ठीक है तो यह simple सी line में भी हमारा इतना काम खतम हो गया था कि cracks और इसके गाले लेकिन थोड़ा जोड़ने की जूरत नहीं है यह चीज मैंने आपको इसमें समझा दी तो जो सिग्मा टी है वो इस direction में लगता है area cross sectional area ऐसे और वो जो सिग्मा सी है वो cross sectional area के साथ ही लगता है parallel to the applied ठीक है तो उस तरीके से हमने इसको समझ लिया और यहां से यह भी देख लिया कि सिग्मा सी के वरू लग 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 तीन गोला है और वैसे भी बास समझने की है ना कि जो स्क्रेक्स होते हैं उसकी high concentration stress concentration होती है ठीक है तो इस कारण से ज्यादा stress लगती है बागी बहुत कुछ मैंने इसमें बढ़ा देए हम next question करते है question number 13 देखते है इसने क्या कहा कोई भी element है यह भी 19218 थारा का question है इसने क्या कहा कोई भी element है इसको load किया है इस तरह से 300 MPa की यसे है इस direction में और इस direction में so compression और देड़ सो की इस direction में तीसरी direction में लगाई है तो one misses stress पुछी है यानि कि इसने कुछ नहीं पुछा इक्विलेंट stress पुछी है one misses formula लगाए है तो इसके लिए आपको इसका formula बता होना जी है और कुछ भी नहीं है सबसे पहले इसमें sigma 1 की value अगर मैं इसको sigma sigma 1 माल लेता हूं इसको sigma 2 और इसको sigma 3 माल लेता हूं तो करते हैं question को सब्सक्राइब जल्दी सब्सक्राइब sigma 1 की value sigma 2 की value minus 100 MPa लेनी पड़ेगी और sigma 3 की value 1500 MPa लेनी पड़ेगी हाँ अब हमें एक बात पता है one misses criteria के रहे हैं जो direct मैं आपको बताता हूं जो equivalent stress होती है उसकी value क्या होती है 1 by 2 sigma square की value बराबर क्या होती है 1 by 2 आपको देखना पड़ेगा यह जाके यह मैंने वैसे पढ़ा है कहीं बात ओके इन net value है अगर आपको net one misses stress है यह वाली ठीक है तो सब values आपको given है sigma 1 sigma तो बस values ही रखनी दे और कुछ नहीं था है ठीक है तो 1 by 2 तो इसको चाहिए sigma की value निकाल नहीं हो तो इसको 1 by under root लिख लिए और यह भी under root में लिख लिए तो इन दुनों को minus करोगे तो यह 400 square square हो जाएगा अपलस इसको करोगे minus माइनस डाइसो करो सिग्मा थरी से माइनस तो इसको यह वैली वैल्यू जो भी सॉल करके आएगी वन्बैट सिग्मा की value यहां से answer के आते साड़े 300 मेगा पासकल दिया है अब चेक कर लेना calculator से सॉल करके ठीक है तो यह मैं टाइम में बचार हूँ जल्दी से सुल का दे सिद्धा यह थोड़ा सा असान कोशन में direct formula based है बढ़िया इससे पिछला कोशन बहुत बढ़िया था एक और कोशन है यह जो कोशन है इसने यह theory of machine का कोशन माल लीजी लेकिन फिद इस strength of material का use है इसरो 2014 में एक कोशन आया है इसने क्या कहा है fundamental frequency of the cantilever beam with point P at the free end in radian per second fundamental frequency जरूर बोल दी लेकिन यह omega ही पूच रहा है ठीक है यहाँ गटबड़ हो जाती है थोड़ी जी और इस type के दिया है cantilever beam दिया है तो यहाँ पर हमें deflection भी इसका पता है तो direct formula based है मैं इसको कराने जा रहा हूं हमें पता है natural frequency का जो formula है वो यह होता है omega equals to g upon delta तो delta की जो value होगी हमें पता है deflection का formula इसके लिए strength of material में हमने पढ़ा है अगर यह L length है इसकी PL cube upon 3EI यही पढ़ा है तो यहां से हमने omega n की जो value आएगी g इतने radian per second बहुत असान question था बट आया इस वरो में तो मुझे कराना पड़ा तो यह हम कोशिच करेंगी कि maximum questions यहां पर हम solve करेंगे एक इसरो 2008 में question आया theory of machine का तो इसमें क्या कहा angle of dwell is defined as the angle of dwell के बारे में पूछा है इसने angle of dwell किसे कहते हैं तो इसने बोला है next is is defined as the angle of rotation of the cam for definite displacement of the follower through which the angle cam rotates during the period in which the follower remains in the rest position dwell मतलब होता ही यह है कि जब follower उस time पे rest पे रहता है अभी मैं इसको diagram के point of view से बतांगा और last option है move by the cam from instant follow or begin to rise till it reaches to the maximum position चलो आप लगाओ answer क्या है बाकि मैं इसमें एक बार समझा जोता हूं कि कैसे इसमें profile बनती है बड़ा simple सा है ठीक है यह अगर मैं इसका base circle बनाओ ऐसे तो जो एक तरह से अगर हम बात करें कि start यहां से अगर कोई रोटेट करती है लेकिन follower अपनी जगा पे वहीं के वहीं रहता है वैसे तो follower अपना कुछ कुछ motion कर रहा हूं थ्रू विश्ट रोटेट्स दूरिंग दा पिरिएड इन विश्ट फोलोर रिमेंस इन दा हाइस्ट पोजीशन तो यह उस पॉइंट को हम जहां से हमारा ही कवर होगे विश्ट कॉश्चन जोगा नेक्स्ट कॉश्चन जोगते हैं यह 10 रोजार 17 में है वेखो इस टाइप का है और एक फिक्स एंड है फिक्स प्लेट है एक एक प्लेट है एक प्लेट है इस पर कुछ उनिफॉर्म प्रेशर लगा रहा है दो ब्लॉक्स हैं जसका अलग-अलग-अलग य श्यौण समॉड लस दिया है तो इसने चार चीज़े दी है हमें स्ट्रेस दोनों में सेम लगेगी क्या स्ट्रेंड दोनों में सेम लगेगी क्या जो A-B है वो टिल्ट करेगी जो प्लेट A-B है ठीक है वो टिल्ट करेगी और पॉइंट जो B है वो upward जाएगा या point A upward जाएगा चार option ये चार statement दी समय से पूछ है ये सही है ये सही है ये वाली दो सही है ये है दो सही है इस type का question है इसरो 2017 में ये question है screenshot लो और question को try करो रोक के lecture बाकी मैं इसमें बता रहा हूँ चलिए solve करते हैं इसको ये भी simple ही है इसरो के question इतने tough नहीं होते है लो IES के level के question होते है IES prelims वाले मेरे को आज़त है वैसे भी gate के question करने कि ये मेरे को सही में simple लग रहे है चाहिए strain का formula क्या होता है वो होता है stress upon young small less या P upon A अपने stress एक तरह से इसमें force लगाई भी माल लेता है पी लगाई भी है ठीक है तो और जो pressure है जैसे एक तरह से pressure ही है तो इसको आप pressure ही लिख लिए जाए दो stress को force को आप P small p और यह P pressure लिख लिए एक तरह से पर भी यहां से proper आइडिया होगा है जो deflection का formula है या कहलो change जो भी उसमें deformation हुआ है वो inversely proportional to e है क्योंकि यहां पर जो pressure है वो constant लग रहा है पूरे एरिया में ठीक है तो हमें यह data दिया है question में लेकिन हमें एक बात पता है अगर हम जोगी इसमें question में एक और चीश दी है तो हम इसमें बताऊंगा आपको e1 जादा दिया है e2 से और इस statement से क्या पता लग जाएगा जो delta l1 है वो less than हो जाएगा delta l2 से क्योंकि यह inversely proportional है तो यहां से हमें क्या बात पता लग गई है कि strain दुनों का अलग-अलग है यानि कि यह वाली statement तो गलत हो गई यानि कि जहां पर भी q आ रहा है गलत भी ना बंद करें हमने यह solve कर दिया है ना तो अब एक यह statement देखते हैं कि s सही है या r सही है ठीक है अब देखते है किसका deformation ज़्यादा हुआ पहले वाले का या दूसरे वाले का इस वाले का deformation ज़्यादा हुआ है इसा ही है ना यह plate जो है tilt तो करेगी लेकिन जो क्योंकि इसमें वाली में deformation ज़्यादा हुआ है तो जो point B है point B है यह यहाँ पर यह downward आएगा क्योंकि देखो जब इसमें deformation ज़्यादा होगा तो यह ज़्यादा पिछकेगी यह थोड़ी सी कम पिछकेगी तो यह वाला point क्या एगा downward आएगा और यह यह जो AB plate है वो थोड़ी सी क्या करेगी tilt करेगी वस इतने से concept से इसने question पूछ लिया इसलिए answer क्या आगया हमारा P और R stress दुरनों के case में क्या लग रही है same लग लिया clear समझ आगी बार कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसमें uniform pressure लग रहा है ठीक है तो सब चीज़ जब fix area पे लग रही है तो फिर stress की value क्या रहेगी same रहेगी question में given है ठीक है समझाए एक और कर लेते हैं एक मिनट हाँ जी तो ये question है इसरो 2017 में आया एक question है इसने के वाला beam है कोई rectangular cross-sectional area कि इसकी depth दी है width दी है length दी है subjected to shear force at its free end beam को हमने इस material से बनाए जो कि maximum shear stress theory को follow रहती है तो उसने 4 option दिया है कि beam में जो uniform shear stress है वो f upon bd है maximum shear stress cross-section में bending stress दोनों में बराबर जब l बराबर d by 2 होती है एक और चीज जब l d by 2 से बड़ा होगा तो bending stress decide करेगी failure stress को और क्या बोला से last part में जब bending stress है वो independent of width है ठीक है तो अब हम इस question को try करते हैं ये भी अच्छा option है तो पहले part में इसमें क्या आप आ है कि beam का uniform shear stress है f upon bd तो पहले तो में आपका एक doubt clear कर दूँ जो maximum shear stress या shear stress जो होती है किसी भी rectangular section में वो parabolically vary करती है ठीक है और maximum या आप note कर लें इस बात पर जो maximum shear stress है वो होती है 3 by 2 f upon bd ना कि f upon bd होती है यह अपने chapter पढ़ाई होगा आप मैं पूरा है आप नहीं बता सकता है maximum shear stress की value होती है ठीक है next चीज क्या है अगर आप bending stress निकाले उसका formula क्या होता है sigma b upon y by r आपर e upon r तो इन दोनों को solve करके यहां से जो sigma और जो beam भी दिया है वो cantilever beam दिया है तो उसकी value भी जो m की value होईगी वो f into l होएगी ठीक है और जो i की value होईगी यहां से bdq upon bdq upon 12 होईगी और y की value की होईगी d upon 2 होईगी तो यहां से जो value होती है d square होती है अब ठीक है अब l को आप d by 2 रखके देखिये बोला ना उसने l by 2 पे तो इस maximum share stress है और bending stress है और bending stress है बराबर रखके देख लेते हैं l को d by 2 रखके है तो यहां से जो sigma max की value आती है 3f d upon bd square और यह कर गया है यहां सिगमा और max की value आती है हमारी 3f upon bd क्या यह दोनों बराबर है नहीं बराबर है यह वाला option भी हमारा गलत हो गया यह भी गलत हो गया जो bending stress है वह independent of b है कैसा है नहीं है b पे depend कर रहा है clear तो अंसर तो चलो हमें मिल गया l is greater than d bending stress decide the failure stress क्यूंकि यह bending stress है जब l is greater than d by 2 तो मतलब एक यह extreme condition है अगर इसके extreme condition क्या लोगे तो पूरा extreme condition है l बराबर d by 2 पे bending stress की value क्या है हमारी 3f upon bd और यह जादा होती है shear stress से नहीं shear stress के लिए 3 by 2 bd है तो यानि कि यह failure कौन कर रही है bending stress decide कर रही है bending stress है वो decide कर रही है failure stress को failure समझ आगे अनोखा question था answer आप पक्का निकाल देते इसमें अगा थोड़ा सा concept आपके अच्छे देते तो ठीक है अब हमने 7 question कर ली एक question और कर लेते है इसरू 2015 में question आया इसने क्या कहा vertical deflection पुच्छा है B point पे और आपको कभी लोगों ने पूछा इसमें की sir इसमें आप strain energy method से हमें करके दिखाईए बड़े अच्छे तरीके से इसमें आपको कराने वाला हूं और शायर आपको अच्छा लए आपको इसके लिए free body diagram बनाना होता है सबसे पहले मैं इस portion का निकाल लूँगा और इस portion का निकाल लूँगा और मैं निकालने वाला हूं सबसे पहले strain energy अगर मैं इस portion को AB माल लूँ और इसको C पाल लूँ सबसे पहले मैं AB का निकालने वाला हूं अब इस अगर मैं AB को बात करूँ जहां से देखना समझना है तो comment का के लिए बुरा यह पॉइंट P है अब इसको balance कौन कर रहा होगा और यह length पूरी L है ठीक हो यह length पूरी क्या है L है इसको जो balance कर रहा होगा वो इस तरीके से कर रहा होगा यह P force लग रहा है ऐसे P into L क्योंकि यहां पर एक moment लग रहा होगी यह length कितनी है L है clear अब जाके यह balance हुआ है clear तो कैसे अगर आपको इसमें strain energy निकालनी है तो आपको एक section मानना पड़ेगा X और moment about X कितनी हो minus P X और strain energy अगर हमने पता है formula तो 1 upon 2EI integration यहां से कहां तक 0 से लेके L M square D X M की value minus P X square D X तो P square बाहर आ जाएगा X square का integration X cube upon 3 हो जाएगा तो यहां से जो strain energy की value सब्सकर करके आएगी वो कितनी आएगी P square L cube upon 6EI त्यान से समझना यह बस मैंने सिर्फ इस portion का सबसे पहले strain energy से निकाल दिया अब सबसे important बात क्या है कि इस portion में क्या लग रहा होगा इस P के कारण तो जो हमें vertical deflection निकालना है इस portion का vertical deflection निकालना है तो इस portion में BC portion को बड़े ध्यान से देखना है BC portion को हमें बड़े ध्यान से देखना है यह B है और यह C है जैसे मैंने बताया इस portion पे क्या लग रहा है PL लग रहा है तो इसको balance कौन करेगा ऐसे PL यह हम ऐसा कह सकते हैं कि इस BC portion पे एक constant bending moment लग रहा है जिसकी value है PL इसके कारण से यह जो इधर की side यह जो P force लगा ना यह तो इसके कारण से एक इसके कारण से PL का ही लग रहा है clear लेकिन आपको क्या निकालना है इसमें bending के कारण निकालना है linear तो नहीं निकालना है तो आपको क्या निकालना है कोई भी हम यहां पर ऐसे है यहां से माल लेंगे कोई भी section और इसका distance कोई भी क्या माल लेंगे y माल लेंगे तो इसके लिए इस BC portion के लिए अगर हम जे strain energy निकालना होगी तो इसके लिए भी formula 1.2EI length इसकी भी 0 से L तक है integration करेंगे my square into dx x my की value किते नहीं लोगे PL whole square dx ठीक है तो यह सब तो constant ही रहेगी न PL square तो बाहर आ जाएगा और x का integration x होगा limit 0 से लेके L है U of BC कितना आ जाएगा P square Lq upon 2EI total strain energy क्या आएगी दोनों को हम क्या कर देंगे जोड देंगे net strain energy वो solve करके कितनी आएगी हमारी आएगी 4 P square Lq upon 6EI यह भी question पूछ सकते आपसे net strain energy का बट आपसे क्या पुछा है इसने deflection पुछा है इस point पे इस point पे deflection पुछा है तो आप यहाँ पर theorem लगा लोगे तो आपको क्या बादा है जो deflection अगर आपसे a point पे पुछा है तो उसका value क्या होती है del U upon del P ठीक है जिस भी point पे पुछा है उसके आप P के respect में निकाल दोगे इसका differentiation कर दोगे तो इसकी जो value आएगी कितनी आएगी P square कि 2P आएगी तो यह कितना आजाएगा यहाँ से 8 8 upon 6 आजेगा यह 4 upon 3 आजाएगा 4 upon 3 PL cube upon EI इसका differentiation करके इसका क्या आजाएगा 2P आजाएगा clear तो हमने इस lecture में 8 अच्छे questions के रहे आजाएगा कि लेक्चर को जाद से जाद शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें लेक्चर सुनने के लिए धन्यवाद क्या हुआ अच्छे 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 झाल झाल झाल